नमस्कार दोस्तों, PhoneHINDI की इस नई video में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज है हमारे पास Samsung Galaxy F13 and Samsung Galaxy A13। हम करने जा रहे हैं दोनों फ़ोन के बीच एक Full Comparison और देखेंगे कि किस फ़ोन में हमको बेहतर Display, बेहतर Camera, बेहतर बिल्ड क्वालिटी और बेहतर डिज़ाइन देखने को मिलती है। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं सबसे पहले दोनों ही फ़ोन की डिज़ाइन एंड बिल्ड क्वालिटी से। बात करें galaxy F13 की तो इसके बैक पर आपको triple rear camera setup and एक एलईडी फ्लैश देखने को मिलती है। इसके अलावा बैक पर आपको मैट फिनिश के साथ लाइनिंग भी देखने को मिलती है। अब बात करें बिल्ड क्वालिटी की तो, तो इसका बैक पैनल प्लास्टिक से बना हुआ है। अब बात करें galaxy A13 की डिज़ाइन की तो इसके बैक पर आपको ग्लॉसी फिनिश देखने को मिलती है। इसके रियर पर आपको quad rear camera setup and एक एलईडी फ्लैश देखने को मिलती है। बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो इसके बैक पैनल पर भी आपको प्लास्टिक ही देखने को मिलती है। तो दोस्तों डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी के मामले में दोनों ही फ़ोन आपको बेहतर देखने को मिलेंगे। अब दोनों ही फ़ोन की Display की बात करें तो दोनों ही फ़ोन में आपको 6.6 इंच की Full H D plus P L S L C D screen मिलती है जो कि 400 पी पी आई के साथ आती है। दोनों ही फ़ोन में आपको गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी देखने को मिलता है। Display क्वालिटी की बात करें तो दोस्तों दोनों में आपको कुछ इस तरह के कलर देखने को मिलेंगे, नेचुरल कलर देखने को मिलेंगे। इसके अलावा जो वीडियो क्वालिटी होने वाली है वह भी आपकी काफ़ी अच्छी होने वाली है क्योंकि इसमें आपको P L S L C D screen मिलती है जो कि टी एफ टी से काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। तो दोस्तों Display क्वालिटी के मामले में आपको दोनों ही फ़ोन ऑलमोस्ट सिमिलर ही देखने को मिलते हैं क्योंकि दोनों ही के Display में आपको सेम features देखने को मिलते हैं। अब बात करें दोनों ही फ़ोन के कैमरास की तो galaxy F13 में आपको ट्रिपल रियर Camera सेटअप देखने को मिलता है जिसमें 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी Camera, 5 मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड एंड 2 मेगापिक्सल का एक डेप्थ सेंसर आपको मिल जाता है। अब बात करें galaxy A13 की तो इसमें आपको क्वाड रियर Camera सेटअप देखने को मिलता है जिसमें 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी Camera, 5 मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड लेंस, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ एंड 2 मेगापिक्सल का इसमें आपको मैक्रो लेंस मिल जाता है। फ्रंट कैमरे की बात करें तो दोनों ही के फ्रंट पर आपको 8 मेगापिक्सल का सेल्फी Camera देखने को मिल जाता है। पिक्चर क्वालिटी की बात करें तो आपको कुछ इस तरह की पिक्चर क्वालिटी देखने को मिलती है। दोनों फ़ोन में आपको बिल्कुल सेम पिक्चर क्वालिटी देखने को मिलती है। कलर टोन की बात करें तो दोनों फ़ोन में आपको शार्प कलर देखने को मिलते हैं। इसके अलावा डिटेलिंग भी काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। फिर चाहे वह डिस्टेंस पिक्चर्स हो या फिर क्लोजर पिक्चर्स, दोनों में आपको कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है। डिटेलिंग वगैरह एंड कलर टोन आपको दोनों में सेम ही देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों Camera के मामले में भी आपको यहाँ पर दोनों फ़ोन बिल्कुल सेम देखने को मिलते हैं, फिर चाहे वह आउटडोर पिक्चर्स हो या इंडोर पिक्चर्स, दोनों ही में आपको बिल्कुल सेम पिक्चर क्वालिटी देखने को मिलेगी। फर्क सिर्फ इतना है कि galaxy A13 में आपको क्वाड रियर Camera सेटअप देखने को मिलता है, जबकि galaxy F13 में आपको ट्रिपल रियर Camera सेटअप देखने को मिलता है। लेकिन यह आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको 4 कैमरे वाला फ़ोन चाहिए या 3 कैमरे वाला।
बट पिक्चर क्वालिटी में आपको कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। अब बात करें दोनों फ़ोन के हार्डवेयर की तो दोस्तों दोनों फ़ोन में आपको Exynos 850 octa core CPU मिलता है, माली जी फिफ्टी टू दोनों में आपको जीपीयू मिल जाता है। दोनों फ़ोन एंड्रॉइड 12 के साथ वन you आई फोर पॉइंट वन पर रन करते हैं। दोस्तों दोनों फ़ोन के gaming परफॉर्मेंस की बात करें तो दोनों फ़ोन में आप हैवी सेटिंग्स के गेम आसानी से प्ले नहीं कर पाओगे, जैसे बी जी एम आई है, पबजी है, क्योंकि दोनों फ़ोन में जो आपको सी पी यू मिलता है वह काफ़ी ज़्यादा पुराना सी पी यू है। लेकिन दोस्तों यदि आप इन्हीं गेम्स को नॉर्मल सेटिंग्स और नॉर्मल ग्राफिक्स पर खेलोगे तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम तो देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन जो आपका gaming एक्सपीरियंस है वह आपको इतना अच्छा देखने को नहीं मिलेगा दोनों ही फ़ोन में। तो दोस्तों दोनों ही फ़ोन gaming के मामले में भी आपको सेम ही देखने को मिलते हैं। अब दोस्तों दोनों फ़ोन के स्टोरेज एंड प्राइस की बात करें तो दोनों फ़ोन में आपको चार जी बी की रैम एंड चौंसठ जी बी का स्टोरेज देखने को मिल जाता है। इसके अलावा दोनों फ़ोन में आपको माइक्रो एसडी कार्ड का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। प्राइस की बात करें तो galaxy F13 आपको बारह हज़ार रुपये के प्राइस में मार्केट में मिल जाता है, तो वहीं galaxy A13 आपको पंद्रह हज़ार रुपये के प्राइस में मार्केट में मिल जाता है। तो दोस्तों प्राइस में आपको काफ़ी बड़ा डिफरेंस देखने को मिलता है, लेकिन स्टोरेज के मामले में आपको दोनों फ़ोन बिल्कुल सेम देखने को मिलते हैं। अब दोस्तों दोनों फ़ोन के वेट एंड थिकनेस की बात करें तो galaxy F13 में आपको 207 ग्राम का वेट एंड 9.3 एम एम की थिकनेस देखने को मिलती है। तो वहीं galaxy A13 में आपको 195 ग्राम का वेट एंड 8.8 एम एम की थिकनेस देखने को मिलती है। तो दोस्तों यहाँ पर इतना बड़ा आपको डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है, लेकिन फिर भी आपको galaxy F13 थोड़ा सा हैवी ज़रूर देखने को मिलेगा। अब दोस्तों दोनों फ़ोन के फिंगरप्रिंट सेंसर की बात करते तो दोनों फ़ोन के पावर बटन में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। अब बात करें दोनों फ़ोन की बैटरी की तो galaxy F13 में आपको छः हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है, तो वहीं galaxy A13 में आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है। galaxy F13 में आपको 15 वाट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिलती है, तो वहीं galaxy A13 में आपको 25 वाट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिलती है। तो दोस्तों यहाँ पर आप खुद डिसाइड कर सकते हो कि आपको फास्ट चार्जिंग चाहिए या ज़्यादा बैटरी। अब दोनों फ़ोन के कुछ अदर्स features की बात करें तो दोनों फ़ोन में आपको type C port, 3.5 M M jack and single speaker देखने को मिलता है। तो दोस्तों आज की वीडियो को बस हम यहीं पर विराम देते हैं। अब आप समझ ही गए होंगे आपको दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन लेना चाहिए। फिर भी ओवरऑल कहें तो दोनों ही फ़ोन Comparison वाइज बिल्कुल सेम देखने को मिलते हैं, फ़र्क सिर्फ बैटरी एंड कैमरे का है, लेकिन दोनों फ़ोन की पिक्चर क्वालिटी में आपको कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। यदि आपको दोनों फ़ोन में से कोई फ़ोन लेना है तो आप galaxy F13 को ले सकते हो, जो कि बारह हज़ार रुपये में आपको मार्केट में मिल जाता है। क्योंकि दोस्तों जो features आपको galaxy A13 पंद्रह हज़ार रुपये में देता है, वही features आपको बारह हज़ार रुपये में galaxy F13 में देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगली वीडियो में हम जल्दी मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।